हेलो, आदाब और नमस्कार आप सभी को दिल से। मैं हूं आपके साथ Divya Aneja और आज मैं बात करने वाली हूं एक ऐसी फिल्म की जो फिल्म रिलीज होने से पहले सुर्खियों में है। अक्सर आपने देखा होगा बहुत कम ऐसी फिल्में आती हैं जो बड़े पर्दे पर तो आती हैं लेकिन उससे पहले चर्चा में छा जाती हैं। सो ऐसी ही फिल्म है Hindutva. उसकी स्टार कास्ट हमारे साथ है, डायरेक्टर हमारे साथ है, सीधा उनसे जानते हैं क्या मुद्दा है, आखिर इस फिल्म में क्या खास आपको दिखने वाला है। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का, नमस्कार।
नमस्कार।
KaranRazdan जी, मैं सबसे पहले आपसे बात करना चाहूंगी। Hindutva एक ऐसा मुद्दा जो गंभीर भी है, संजीदा भी है और हर कोई हिम्मत नहीं दिखा सकता है ऐसा मुद्दा बनाने का, लेकिन आप में वो हिम्मत कहाँ से आई? आपको भी किसी ने पुश किया या आपके अंदर से ही वो आवाज़ आई कि नहीं मुझे ऐसी फिल्म बनानी चाहिए?
कमाल की बात है कि आदमी अकेले में सोचता है और फिर सारी दुनिया में फैल जाती है।
जी
ये मैंने अपनी पिछली फिल्मों से भी कुछ महसूस किया था कि एक अकेले चलते चलते ख्याल आता है और फिर वो दुनिया में जग जाहिर हो जाता है, तो कितनी चर्चा होती है।
जी।
तो मुझे तो लगा था कि एक छोटी सी कहानी सुना दूं मैं, जिसमें कि मैं ये कहूँ कि भाई ये मेजॉरिटी कम्युनिटी को भी वही हक दे दो जो आपने बाकी लोगों को दिया है, दूसरी कम्युनिटीज को दिया है, तो क्यों हमें ग्लानि महसूस करवा रहे हो कि मत बोलो मैं हिंदू हूँ, ये सेक्युलर देश है।
जी जी,
तो इस बात पे गुस्सा था मुझे कि जो राइट्स उनको दिए हैं, बाकी कम्युनिटीज को दिए हैं, वो हमको भी दे दीजिए, तो क्या प्रॉब्लम है। तो पूरी फिल्म बना डाली उस बात को जाहिर करने के लिए।
क्या बात है। आशीष, आपसे बात करना चाहेंगे हम, कुछ चीज़ें आपसे भी हम खुलकर बेबाकी से जानना चाहेंगे क्योंकि आपने भी चुना है कि आप इस फिल्म से जुड़ना चाहते हैं। इस फिल्म का हमने trailer देखा, कहीं ना कहीं एक हिंदू और मुसलमान के बीच की जो जंग है वो हमें ज़रूर नज़र आई। आपको नहीं लगता कि इस फिल्म के आने से ये जंग और बढ़ सकती है? आपको क्या लगता है कि ये बढ़ेगी, ख़त्म होगी या सब कुछ स्टेबल हो जाएगा? What do you think?
जंग जब होती है, जंग कहाँ पे ख़त्म होती है? जब आप बॉर्डर पर बैठकर बात करते हैं, जब आप संधि वार्ता करते हैं और आप साइन करते हैं, जंग वहाँ ख़त्म होती है।
जी, जी, राइट,
वरना जंग चलती रहती है जब आप बम गोले दागते रहते हैं।
जी,
लेकिन उसके लिए आपको वार्ता करनी पड़ती है, बात करनी पड़ती है, और बात करने के लिए आपको आवाज़ करनी पड़ती है। जैसा कि भगत सिंह भी कहते थे कि बहरों को सुनाने के लिए शोर की आवश्यकता होती है।
राइट,
तो जब तक आप आवाज़ नहीं करें, क्यों? क्योंकि दूसरी आवाज़ बहुत बुलंद है, बहुत ऊंची है और बहुत ज़माने से चल रही है।
बिल्कुल।
तो जब तक आप उनके समकक्ष खड़े होकर चिल्लाएंगे नहीं तो आवाज़ पहुंचेगी नहीं, क्योंकि कान बहरे हो चुके हैं। बात सिर्फ इतनी है कि हम उन तक ही आवाज़ पहुंचाएं कि अगर हम इस देश में, भारत के अंदर हमें अगर शांति चाहिए, अगर हमें, जैसे हम बार बार कहते हैं, ट्रू सेक्युलरिज्म चाहिए, तो हमें अपने अपने धर्म के सही सार को समझना होगा। हर धर्म धर्मनिरपेक्षता ही बताता है at the core of it, but वो उसको जब हम कट्टरपंथ से जोड़ते हैं, जब हम उसकी मानसिकता को तोड़ मरोड़ कर पेश करते हैं, तो वो धर्मनिरपेक्षता कहीं पीछे छूट जाती है।
जी।
तो अगर हमको वाकई सेक्युलर होना है, वाकई धर्मनिरपेक्ष देश बनना है, तो हमें अपने अपने धर्मों के सही सार को समझना होगा और वो सही सार को समझाने के लिए हमें इस तरह के नैरेटिव्स को बिल्ड करना होगा।
अच्छा, ये माफ़ी चाहूँगी आपको बीच में काट रही हूँ। आप धर्म की बात कर रहे हैं, आप हिंदुइज्म की बात कर रहे हैं, आपको नहीं लगता है कि ऐसा टाइटल रखने से जितने भी हमारे देश में मुस्लिम्स की तादाद ऑब्वियसली ज़्यादा है, वो लोग देखने नहीं जाएंगे? ये एक लिमिटेड ऑडियंस के लिए बनाई है ये फिल्म, एक लिमिटेड आपने हिंदुओं के लिए बनाई है, तो इससे आप लोगों को नुकसान नहीं होगा?
ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ये फिल्म हमने हिंदुओं के लिए बनाई है, केवल हिंदुओं की सोच को सामने रखने के लिए बनाई है और उस सोच को सभी को समझना बहुत आवश्यक है, क्योंकि हमारे देश का जो डेमोग्राफिक है वो तो यही कहता है ना कि आप 80% ये हैं, 20% ये हैं, और अब पता नहीं इस वक्त क्या जितने भी हालात हैं, कौन सा कितना प्रतिशत है नहीं पता, पर अगर हमें साथ में रहना है तो फिर मेजोरिटी की आवाज़ को सुनना तो पड़ेगा ना, और अगर उसको आप सुनेंगे ही नहीं तो फिर तो प्रॉब्लम है, फिर वो तो गलत बात है कि आप इस बात का हवाला देते रहें कि हम अल्पसंख्यक हैं, हम गरीब हैं, हम असहाय हैं, हमारे ऊपर अत्याचार हो रहा है, और आप इसका हवाला दे देकर वो सारी चीज़ें अपने लिए करवाते रहें जो कहीं ना कहीं कानूनन भी गलत हैं, कहीं ना कहीं संविधान के भी खिलाफ हैं।
ठीक। ठीक। राइट। बिल्कुल। जी। जी जी जी।
तो फिर अगर आप मेजोरिटी की बात सुनना ही नहीं चाहते हैं तो फिर ये भी गलत बात है। संविधान तो सबके लिए बराबर है, किसी से कोई झगड़ा नहीं है, बात सिर्फ ये है कि समान बात करिए, दोगली बात नहीं चलेगी।
राइट। ठीक। Sonarika, आप इस फिल्म में भी बहुत खूबसूरत लग रही हैं, आज भी बहुत खूबसूरत लग रही हैं आप।
Thank you, thank you.
मतलब आपका जो रोल है मैं उसके बारे में थोड़ा सा जानना चाहूँगी। इनका तो हमें समझ आ रहा है कि ये हिंदूज़ को डिफेंड कर रहे हैं, वो मुस्लिम्स को डिफेंड कर रहे हैं, लेकिन आप किसकी तरफ हैं?
जी। <laughs> मैं <laughs> तो मेरे किरदार का नाम है सपना इस फिल्म में, और ये एक NRI लड़की है और शुरुआत में इसकी आइडियोलॉजीज थोड़ी सेक्युलरिज्म की तरफ इसका झुकाव थोड़ा ज़्यादा है, but through out the film Sapna को Hindutva का असली मतलब रियलाइज़ होता है, असली मायने क्या हैं उसके। और कहीं ना कहीं ये मेरे साथ भी रियल लाइफ में हुआ, because Going into the film मुझे कोई अंदाज़ा नहीं था कि करण सर क्या बात कर रहे हैं, किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं। और मैं ये चीज़ बहुत ऑनेस्टली हर जगह एक्सेप्ट करती हूँ कि I was clueless and I was unaware, but today I know so many things and I have so much knowledge, not just about Hindutva, क्योंकि इसके बारे में तो my knowledge was absolutely zero. In spite of me being a Hindu, coming from a Hindu, a middle class Hindu household जहाँ दिन में दो वक्त पूजा होती है और शंखनाद से दिन की शुरुआत होती है, in spite of all of that, I didn't know what Hindutva was. I only related it to a controversial word या ये करेंगे तो यार क्या ही हो जाना है. But no, today I have a very different stance on the word.
Right.
Yeah.
Ankit, नाम अंकित है, आप खुद हिंदू हैं, <laughs> लेकिन फिल्म में आप अपने किरदार से बिल्कुल ऑपोजिट हैं, तो आपको कितनी तैयारी करनी पड़ी उस किरदार के लिए और किस किस जगह पर आपको सबसे पहले माइंड सेट करना पड़ा कि अच्छा मुझे ये नहीं, मुझे ये करना है?
तो रियल लाइफ में अंकित और समीर कैरेक्टर समीर सिद्दीकी में भी बहुत बड़ा डिफरेंस है।
जी।
मैं बहुत witty, fun loving and all of that हूँ, पर समीर सिद्दीकी बहुत ही, he is like a angry young man जो अपनी कम्युनिटी के लिए लड़ रहा है। He always thinks कि उसकी कम्युनिटी प्रताड़ित है। तो मैं समीर सिद्दीकी की कहानी ऐसी रखता हूँ कि समीर सिद्दीकी की कहानी सदियों पुरानी, तड़पता बचपन, दर्द भरी जवानी, और वहीं से वो अपना दर्द लेके आ रहा है। क्योंकि मैं खुद एक हिंदू परिवार को बिलोंग करता हूं, तो मुझे ये समझना था पहले समीर से कि करण सर से कि समीर सिद्दीकी की कहानी शुरू कहाँ से होती है, ऐसा क्या होता है जो वो इतना ज़्यादा ब्रूडिंग है या इतना ज़्यादा नफरत लेके चल रहा है। क्योंकि ये दोनों आपने trailer में भी देखा होगा कि दो दोस्तों की कहानी है और जो बचपन में दिवाली और ईद साथ में मनाते थे, तो वो कैसे बड़े होते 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 दोनों की आइडियोलॉजीज बदल गई, समीर की ज़्यादा बदल गई जो हम trailer में देख सकते हैं।
राइट।
तो यानी इस पूरी स्टोरी का संक्षिप्त में यही बात कहना है कि आइडियोलॉजीज जब पॉलिटिक्स उसके अंदर आपके जात में, आपके धर्म में आ जाता है, तो आइडियोलॉजीज लोगों की कैसे चेंज हो जाती है, उसके ऊपर मूवी है। और हम कैसे उन सब चीज़ों से यानी अवेयर रख सकते हैं कम्युनिटी को, और हम यूनिवर्सिटी स्टोरी, यूनिवर्सिटी को पढ़ाई के लिए रखो, पॉलिटिक्स को पॉलिटिक्स में रखो। जैसे सेक्शन 370 की भी बात हुई है, तो वो सारी चीज़ें आप अपने पार्लियामेंट में रखिए, बाकी चीज़ें यानी उस पॉलिटिक्स के लिए रखिए, कम्युनिटी यूनिवर्सिटी में मत लाइए बेसिकली।
जी जी जी। राइट। करण सर, आपके आर्टिस्ट ने पॉलिटिक्स का जिक्र किया है कि जब तक पॉलिटिक्स नहीं आई थी बीच में तब तक सब कुछ सही था, दोस्त दोस्त थे, दुश्मन नहीं थे। हकीकत में भी क्या आपको ऐसे लगता है कि हमारे देश में जब से ये पॉलिटिक्स आई है तब से बदलाव हुआ है?
नहीं, पॉलिटिक्स तो मुझे लगता है कि 1947 में हुई थी, उससे बड़ी पॉलिटिक्स तो उसके बाद हुई नहीं है।
जी।
<laughs>
दो एक देश बट गया और वो भी अपने अपने ईगोज, अपने अपने विचारधारा, अपनी अपनी कम्युनिटी, कम्युनल फीलिंग्स पे, और कि मैं प्राइम मिनिस्टर पहले बनूंगा, मैं प्राइम मिनिस्टर पहले बनूंगा, इतनी बचकानी बातों पे हमारे लीडर्स ने इस देश का विभाजन कर दिया। उससे बड़ी पॉलिटिक्स हम क्या खेल पाएंगे?
बिल्कुल।
देखिए, पॉलिटिक्स तब भी दोस्तों में हुई थी और उन्होंने देश बांट दिए।
हाँ,
करेक्ट।
आशीष, एक ना बड़ा ज़बरदस्त सा डायलॉग हमने trailer में आपका देखा, मैं चाहूँगी एक बार यही दहाड़ हमारे दर्शकों को आप ज़रूर सुनाएं कि मैं कुछ
<laughs>
<laughs> पंडित का बेटा
आप पंडित हूँ लेकिन
पंडित का
हूँ।
डंडा चलाने नहीं भूला, कुछ ऐसा सा वो डायलॉग था, है ना?
बेटा हूँ। हम सबको बहुत पसंद है वो डायलॉग।
मुझे भी बहुत पसंद आया।
हिंदू अब वो हिंदू नहीं रहा जो हुआ करता था। पंडित का बेटा हूं लेकिन लाठी चलाना जानता हूं। जय श्री राम।
क्या बात है, जय श्री राम बोल रहे हैं। आज आप एक बहुत खूबसूरत से अटायर में भी हैं, लेकिन ये जो पीछे दिख रहा है ना हमें, इसकी वजह से जो आपकी फीमेल फैन फॉलोइंग है ना वो बहुत बढ़ने वाली है। <laughs> I must say, क्या बॉडी आपने बनाई है इसके लिए?
जी
क्या आपने इस फिल्म के लिए चेंज किया है खुद को, या पहले से ही आप अपने आप को फिट रखते थे?
नहीं, फिट तो ऑब्वियसली we keep ourselves, हमारा प्रोफेशन भी ऐसा है और वो बचपन से, because I have been into sports, तो वो एक रुझान फिटनेस की तरफ हमेशा से था। But yes, as an actor I have to keep changing as per characters. और specially for Bharat sir had a very clear vision in his mind that he wanted to portray वो जो क्या होता है ना, हम जैसे बात करते हैं ना कि ब्राह्मण लड़का, हिंदू लड़का या क्षत्रिय लड़का, हम जैसे ही उनका नाम लेते हैं ना, हमारे दिमाग में उनकी एक इमेज छपने शुरू हो जाती है कि वो कुछ ऑर्थोडॉक्स, रूढ़िवादी, पुराने से पुराने ख्यालों वाले, जिनको फैशन का कोई सेंस नहीं होता है, कूल नहीं होते हैं।
Right,
So our idea was to make Hindu cool. Our idea was that कि सेक्सी हिंदू क्यों नहीं हो सकता है।
absolutely right.
Muscular Hindu,
Right,
<laughs> So that's there.
oh that's nice. लेकिन मैं, देखिए हम हिंदुओं की बात कर रहे हैं, मैं चाहूँगी आप लोग एक मैसेज हमारे मुस्लिम भाइयों को, बहनों को, उनको भी ज़रूर दीजिए कि उनके लिए फिल्म देखना क्यों ज़रूरी है। एक नेगेटिव मैसेज अभी तक जा रहा है कि Hindutva है, हिंदू से जुड़ी फिल्म है, हिंदुओं को दर्शाएगी, उनकी ताकत दिखाएगी, उनकी नए ज़माने से जुड़ा हुआ दिखाएंगे, लेकिन एक मुस्लिम क्यों जुड़े आपकी फिल्म से?
क्योंकि मैं क्लाइमैक्स नहीं बताना चाहता इसलिए वो जुड़े,
<laughs>
क्योंकि आखिर के 25-30 मिनट इतने इमोशनल हैं, वो उसके लिए जुड़े। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि मैं अपना क्लाइमैक्स नहीं बताना चाहता।
अच्छा, एक छोटी सी मैं चीज़ें आप लोगों से, आप लोगों को ऑन एयर तो हम सब लोग जानते हैं, जाने से पहले मैं कुछ कुछ आपके हिडन टैलेंट्स भी जानना चाहूँगी, क्योंकि आपने सेट पे एक दूसरे के साथ बहुत सारा टाइम स्पेंड किया है। किसी को कोई एक ऐसी आदत आप लोग हमें ज़रूर बताएं कि ये शायद किसी को नहीं पता होगा, ये ऐसे करता है ये, या ये ऐसा करती है।
<laughs> बताओ
आप लोगों की हमें सीक्रेट्स जानने हैं।
सीक्रेट बताइए।
राइट सर, आप बताएं, आइए, जैसे दिख रहे हैं इतने वेल मैनर्ड एंड ऑल, सब चीज़ें, ये ऐसे ही थे
सर को हमारे सीक्रेट्स नहीं पता।
See what she's asking also.
क्या? क्या खाना खाने के बाद ये ऐसे ऐसे करते थे या नहीं?
<laughs> ओहो, नहीं नहीं, ये तो <laughs>
<laughs> कुछ ऐसे हिडन सीक्रेट सर?
नहीं, इन्हें बहुत अटेंशन की आदत थी
<laughs> ओके
और वो अटेंशन किसी एक को ज़्यादा नहीं मिल रही थी, क्योंकि <laughs> किसी किसी सीन में उसको वेट करना पड़ रहा था या किसी गाने में वेट करना पड़ रहा था, तो वो थोड़ी चिढ़ी हुई थी।
ओके,
सर ये चिड़ी हुई थी, ये क्यों बोला आपने?
हाँ, मतलब ये
<laughs> अब तक वो उसको नहीं समझ में आता उनको कि वो किसकी बात हो रही है।
तो बहुत स्वीट है Sonarika और इसका चिढ़ना भी बड़ा स्वीट है।
Sonarika, अब आपकी बारी, खुल के बोल दीजिए कि अंकित और आशीष और करण जी की क्या एक एक वो है।
You know our secrets, all of us.
<laughs>
Yeah.
कौन टाइम से लेट आता था, किसे भूख ज्यादा लगती थी, कौन सेट पे लेट पहुंचता था?
लेट हमेशा आशीष होते हैं, हमेशा, एवरीवेयर, एनीवेयर एंड एवरीवेयर। अगर 6 बजे की मीटिंग है तो वो 6 बजे अपने घर से निकलेंगे।
Okay,
He is always late. Ashish, don't deny this.
अरे ये तो तोहमत है, <laughs>
Also, <laughs>
I am
झूठा इल्जाम है ये,
so she's asking who's late.
punctual, that means. हाँ, नहीं नहीं, nothing, carry on, carry on, carry on.
you तो let it be.
This one also, I am the only punctual person who's, and sir will vouch for it.
झूठ।
No, no.
लड़कियां होती पंक्चुअल
Yes
Sir, you will vouch for it.
हैं, I agree sir.
You've waited.
So when was I late on set?
Sir, you waited
yes,
When was I late on set?
for them both and you've never waited for me even once.
When was I
no no,
देखो, Breaking news इस समय की ये है, Hindutva की टीम हमारे सेट पर लड़ने लग गई।
late on set?
अरे <laughs>
<laughs> ये I am telling you, Mahabharat Ramayan कहाँ से शुरू होती है?
गौर से देख।
अरे
<laughs>
Thank you so much guys, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, बहुत मजा आया। जाने से पहले मैं चाहूंगी एक एक अपील आप लोग जरूर करें लोगों से।
मैं तो यही कहना चाहूँगा, जैसे आपने बोला कि मैं अपने मुसलमान भाइयों से, बहनों से क्या कहना चाहूँगा कि एक समीर सिद्दीकी का कैरेक्टर है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है मूवी का, जो पैरेलली चलता है भरत के साथ। तो मुझे ऐसा कई बार लगता है, मैं सर ने भी मुझे ये वाली बात बोली है, अगर हमारा भरत है जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही समीर इंपॉर्टेंट है। तो उस समीर सिद्दीकी के लिए आप जाके मूवी देखिए, हम क्लाइमैक्स नहीं बता सकते, बट it's very beautiful. आपको कहीं भी ये नहीं लगेगा कि हम किसी भी रिलीजन को नीचे दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, because we believe in Vasudhaiva Kutumbakam.
One world, one
Sonarika.
मैं बस यही कहना चाहूँगी कि इस फिल्म से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। जैसे मुझे पर्सनली बहुत कुछ सीखने को मिला। So if for nothing else, बस अपनी नॉलेज बढ़ाने के लिए चले जाइए ये फिल्म देखने। और हमने बहुत मेहनत से, बहुत प्यार से ये फिल्म बनाई है और उम्मीद करते हैं कि आप सबको ये उतनी ही पसंद आएगी।
आशीष।
सबसे पहले तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और एडवांस में धन्यवाद कहना चाहता हूँ। क्यों? क्योंकि जिस तरह का रिएक्शन आप लोग दे रहे हैं, हमें समझ में आ रहा है कि हमारा मैसेज पहुँच रहा है आप तक। और अगर आप गर्व करते हैं इस बात पर कि आप भारतीय हैं, गर्व करते हैं इस बात पर कि आप हिंदू हैं, गर्व करते हैं इस बात पर कि आपका धर्म और आपका जो मज़हब है वो आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, तो आप अवश्य आइए देखने के लिए। क्यों? क्योंकि हम गर्व से कह रहे हैं कि हम हिंदू हैं और हिंदू कभी ये नहीं कहता कि आपका धर्म बुरा है।
वाह।
अगर मैं ये कहता हूँ कि मेरा घर खूबसूरत है तो मैंने ये तो नहीं कहा कि आपका घर बदसूरत है। अगर मैंने कहा कि Hindutva खूबसूरत है तो मैंने ये तो नहीं कहा कि बाकी सारे धर्म खूबसूरत नहीं है। और फिर सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो आप लोग ने अभियान चला रखा है, इसे चलाए रखिए, ये बहुत मदद कर रहा है हमारी फिल्म को। आज IMDb में हमारी ट्रेंडिंग सेकंड पे चल रही है और पहली फिल्म वो है जो गुजराती की ऑस्कर्स के लिए जा रही है। सेकंड फिल्म IMDb पे Hindutva है।
वाह, thank you so much once again guys, बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात
<laughs>
Lovely talking to you.
करके।
Thank you.
और इसी के साथ हमें भी दीजिए इजाज़त, लेकिन Hindutva को ज़रूर देखें, क्योंकि ये किसी एक मज़हब के, किसी एक इंसान की, किसी एक देश की बात नहीं है। ये एक ऐसी फीलिंग है जो आप तक पहुंचनी बहुत ज़रूरी है। इसी के साथ दीजिए इजाज़त, नमस्कार।